Security delay problem in iPhone. जी हाँ गाइस, अगर आप लोग भी एक iPhone आईओएस यूजर हो और आप लोगों के सामने भी सिक्योरिटी डिले का प्रॉब्लम आ रहा है, अगर आप iPhone के अंदर कुछ भी चेंज करने के लिए जाते हो तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो हो जाता है। एंड जैसे ही आप लोग स्टार्ट सिक्योरिटी डिले पे क्लिक करते हो उसके बाद आप लोगों के सामने security delay in progress का यहाँ पे टाइमिंग आता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप लोग security delay in progress या सिक्योरिटी डिले प्रॉब्लम को डिसेबल कर सकते हो, how to disable security delay problem in iPhone. जी हाँ गाइज, आज की इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। उसके बाद आपके मोबाइल फोन के अंदर, आपके iPhone के अंदर दोबारा सिक्योरिटी डिले का प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। सो गाइज चलिए आज की इस न्यू वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट गाइज वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन आएगा उस पर क्लिक करके आपको ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लेना है। गाइज सिक्योरिटी डिले को डिसेबल करने के लिए या फिर बंद करने के लिए सबसे पहले आपको अपने iPhone के सेटिंग को ओपन कर लेना। जैसे आप लोग सेटिंग में आ जाते हो उसके बाद गाइज आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फेस आईडी और पासवर्ड का। सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको अपने स्क्रीन का पासवर्ड एंटर कर देना। सो गाइज चलिए मैं यहाँ पे अपने स्क्रीन का पासवर्ड आप लोगों के सामने एंटर कर दिया हूँ। उसके बाद आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो हो जाएगा जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद गाइज आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, देख सकते हो स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन। तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं इस फंक्शन के बारे में, सिक्योरिटी डिले के बारे में। मान के चलिए गाइज आपका जो मोबाइल है वो चोरी हो चुका है और आपने सिक्योरिटी डिले को यहाँ पे ऑन करके रखा है। जैसे ही चोर आपके iPhone का पासवर्ड अगर स्क्रीन का जानता है उसके बाद फिर से इसके अंदर पासवर्ड चेंज करने के लिए जाएगा तो वहां पे सिक्योरिटी डिले का प्रोग्रेस आ जाएगा, यहाँ पे पूरा प्रोसेस आ जाएगा। चेंज करने के लिए उसको सिक्योरिटी डिले को स्टार्ट करना होगा। जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में स्टार्ट किया था उसके एक घंटा बाद ही गाइस जाके वह पासवर्ड को चेंज कर सकता है या फिर गाइस iPhone के अंदर कुछ भी छेड़छाड़ कर सकता है। तो गाइस आपको हमेशा अपने iPhone के अंदर सिक्योरिटी डिले को यहाँ पे ऑन करके रखना है। एंड अगर आप लोग इसे डिसेबल करना चाहते हो, बंद करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको स्टॉप पे क्लिक कर देना। जैसे आप लोग स्टॉप पे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा security delay in progress. यहाँ पे आपका जो यहाँ पे टाइमर है देख सकते हो एक घंटा का, ये टाइमर खत्म होगा उसके बाद ये आपका ये सिक्योरिटी डिले यहाँ पे ऑफ हो जाएगा। जैसे ये घंटा कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आप कभी भी आके करोगे इसे ऑफ तो ये ऑफ हो जाएगा। तो आपको हमेशा याद रखना है कि स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन अगर आप लोग यहाँ पे ऑन करके रखते हो तो यहाँ पे आपका iPhone कभी भी चोरी होगा तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आपका जो चोर है वो पासवर्ड तुरंत नहीं चेंज कर सकता, कम से कम उसको एक घंटा का टाइम लगेगा, उसके बाद ही आपका पासवर्ड वो चेंज कर सकता है। यहाँ पे एक बात और आपको याद रखना है, अगर वो आपका स्क्रीन का पासवर्ड जानता है तो ही चेंज कर पाएगा, ऐसे वो कहीं भी पासवर्ड चेंज नहीं कर सकता। एंड यहाँ पे एक और बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे एक और जो पासकोड होता है स्क्रीन टाइम का, यहाँ पे आपको इसे भी इनेबल करके रखना है, जिससे कि गाइस यहाँ पे ये वाला जो ऑप्शन है एप्पल आईडी का, यहाँ पे लॉग आउट करने के लिए जाएगा तो ये वाला ऑप्शन गायब हो जाएगा। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ, ये मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ, सिक्योरिटी रीजन के कारण बता रहा हूँ, ताकि आपको कभी भी प्रॉब्लम ना हो। सिंपली आपको क्या करना, स्क्रीन टाइम पे क्लिक करना, उसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्क्रीन टाइम पासवर्ड सेट कर लेना। उसके बाद जैसे यहाँ पे आप आ जाते हो उसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन नीचे देखने को मिलेगा, passcode face ID change allow, account change allow. तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना, उसके बाद यहाँ आपको डोंट अलाउ कर देना। उसके बाद यहाँ पे आपका स्क्रीन का पासवर्ड मांगेगा जो यहाँ पे अपने स्क्रीन टाइम पासवर्ड सेट करके रखा है। एंड अगर आप लोगों को सेट करने के लिए नहीं आता, नीचे कमेंट कर देना है स्क्रीन टाइम पासवर्ड सेट पर वीडियो लाओ, मैं उस पर एक वीडियो फुल लाऊंगा हिंदी में, आपको कहीं भी प्रॉब्लम नहीं होगा। सो गाइस यहाँ पे जैसे ही अपना पासवर्ड मैं एंटर करता हूँ उसके बाद डोंट अलाउ करता हूँ, उसके बाद बैक आ जाता हूँ, उसके बाद अकाउंट चेंजेस के अंदर भी डोंट अलाउ करता हूँ। उसके बाद जैसे मैं यहाँ पे बैक आ जाऊंगा उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये जो ऑप्शन है आप लोगों के सामने गायब हो जाएगा, देख सकते हो। उसके बाद कितना भी टैप करे आपका यहाँ पे एप्पल आईडी का पासकोड चेंज नहीं कर सकता, आपका एप्पल आईडी को लॉग आउट नहीं कर सकता। एंड नीचे में यहाँ पे जो फेस आईडी का ऑप्शन होता है वो भी यहाँ पे डिसेबल कर दिया जाता है, कितना भी टैप करते रह जाओगे तो भी ये ओपन नहीं होगा। तो आपको हमेशा आपको डबल लॉक रखना, पहला तो ये आपका स्क्रीन का जो ये लॉक है ये लॉक हो गया, उसके बाद गाइस यहाँ पे आपका ये जो स्क्रीन टाइम का पासवर्ड है, दो पासवर्ड आपको हमेशा यहाँ पे सेट करके रखना ताकि आपको फ्यूचर में कभी भी आपका iPhone चोरी हो जाए तो प्रॉब्लम ना हो, आपका iPhone आपको मिल जाएगा। सो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। सो गाइस मिलता हूँ किसी और इस नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, and take care, bye bye friend.